हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की मीटिंग खत्म हो गई है। हमने आपको दोपहर में ही अपडेट दी थी कि आयोग में मीटिंग है और शाम तक एक नोटिस जारी हो जाएगी। पेट के सिलेबस पर डिस्कशन हुआ है। उम्मीद है कि दो तीन दिन में आपका पेट का सिलेबस फाइनल हो जाएगा। उसके बाद जल्द ही यूपी ट्रिपल एस सी आपसे ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है पेट के लिए जल्दी। वहीं आयोग ने एक नोटिस जारी कर दी है, पहले ही हमने बता दिया था। चलिए हम विस्तार से देखते हैं खबर को। अगर चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आज पाँच जनवरी 2021 की नोटिस है। आयोग के विज्ञापन संख्या 26 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व सम्मिलित कनिष्ठ लिपिक प्रतियोगात्मक परीक्षा में 536 रिक्त पदों हेतु टाइपिंग के लिए बयालीस अभ्यर्थियों की जो सूचना है उसका संदर्भ ग्रहण करें, जिसके लिए समस्त बयालीस अभ्यर्थियों की तेरह तारीख से तेईस तारीख तक दो पालियों में राजकीय प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज में आयोजित की जाएगी। तो एक दिन में कुल मिला के 480 अभ्यर्थियों की टाइपिंग होनी है। दो शिफ्ट में टाइपिंग होनी है, आठ बजे से और बारह बजे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं खबर को, यानी कि तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह को छुट्टी है, फिर अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस लगातार टाइपिंग्स है। तेईस तारीख को छूटे हुए अभ्यर्थियों के लिए डेज को रिजर्व रखा गया है। सम्मिलित अभ्यर्थी अपने जो डाउनलोड है यूपी ट्रिपल एस सी की वेबसाइट से अपलोड कर लें। अब इसमें कुछ निर्देश हैं कि तलाशी ली जाएगी, बायोमेट्रिक किया जाएगा और दो घंटे पूर्व रिपोर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के अंतर्गत सोशल डिस्टेंसिंग आदि की प्रक्रिया है जो कि आपको फॉलो करनी पड़ेगी। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन पत्रक लगी फ़ोटो का मिलान कर लें, उसके बाद ही आपको अनुमति दी जाएगी। ये सारी चीज़ें हैं। अपने एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करके वहाँ पे जाएँ। उसके अलावा आई एक आईडी प्रूफ लेके जाएँ। परीक्षा में आदि कुछ ले जा नहीं सकेंगे आईडी के अलावा। कंप्यूटर केंद्र व्यवस्थापक द्वारा अतः लैपटॉप, डेस्कटॉप या टाइपराइटर आपको लेके नहीं आना है। अभ्यर्थी अपना कोई भी कीबोर्ड साथ लेकर नहीं आएंगे। टंकण परीक्षा में किसी भी प्रकार के स्टिकर कीबोर्ड की अनुमति नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थी को हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में गति व दक्षता परीक्षा परीक्षा उत्तीर्ण करना न्यूनतम है, जैसे कि विज्ञापन में उल्लेख है, यानी कि हिंदी में 25 और अंग्रेजी में 30 वर्ड पर मिनट आपको पास करना पड़ेगा। मंगल फांट और देवनागरी कुर्ती टेन पे ही आप दे सकेंगे, इसके अलावा अन्य कोई फॉन्ट स्वीकार नहीं है। टंकण गति एवं दस्ता परीक्षण हेतु विशेष रूप से बनाए गए सॉफ्टवेयर पर कराई जाएगी। अपने जगह परीक्षा अपने जगह पर ग्रहण करें और उसके बाद कोई भी चीज़ें आप क्लिक ना करें, वरना उसके जिम्मेदार आप होंगे। परीक्षा प्रारंभ होने से पहले अभ्यर्थियों को ध्यानपूर्वक निर्देश पढ़ लें। इसमें दिया गया है कि परीक्षा के समय परीक्षा सॉफ्टवेयर के अतिरिक्त किसी भी अन्य सॉफ्टवेयर को नहीं खोल पाएंगे आप। इस दौरान कंट्रोल की का उपयोग नहीं करें, अन्यथा इससे होने वाली किसी भी तकनीकी अथवा अन्य समस्या के लिए जिम्मेदार आप होंगे। ध्यान देना है आपको, कंट्रोल की नहीं करना है। रिफ्रेश या रिलोड हो जाता है तो परीक्षा को तत्काल, यदि परीक्षा के दौरान विषय वस्तु रिफ्रेश रिलोड किया जाता है तो ऐसे अभ्यर्थियों को परीक्षा से तत्काल वंचित कर दिया जाएगा। अभ्यर्थी को सचेत किया जाता है कि टंकण परीक्षा में कीबोर्ड टाइप पर की गई समस्त गतिविधियों को लॉग परीक्षा सॉफ्टवेयर में संरक्षित रहता है, तो उनके द्वारा टंकण परीक्षा के दौरान की गई किसी भी अनाधिकृत कार्रवाई की जांच की पुष्टि होने की स्थिति में उनका अभ्यर्थन निरस्त किया जा सकता है। कोई भी आप ऐसी सामग्री नहीं ले जाएंगे। फिलहाल इसमें नकल करने की संभावना नहीं रहती है। अभ्यर्थी एक बार टंकण परीक्षा होने के बाद टंकण कार्य को विराम दें ताकि उनकी टंकण गति सही से मापी जा सके। एक बार परीक्षा प्रारंभ होने के बाद आपको अल्प विराम की अनुमति नहीं दी जाएगी। किसी भी सिस्टम तकनीकी त्रुटि आने पर तत्काल परीक्षक को अवगत कराएं और समाप्त होने के अविलंबतम 30 मिनट के अंदर परीक्षा के नोडल अधिकारी को प्रपत्र पर लिखित शिकायत दी जाए। परीक्षा समाप्ति के 30 मिनट के उपरांत किसी भी अभ्यर्थी की शिकायत को नहीं स्वीकार किया जाएगा। तो ये सारे सामान्य निर्देश हैं इससे संबंधित। तो ये रही अपडेट। वहीं पे UPSSSC के रिजल्ट के बारे में हम बात करें तो एक रिजल्ट आपका अगले सप्ताह या उसके अगले सप्ताह तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जारी कर देगा। तो पेट से संबंधित ज़रूरी सूचना आपको हमने बता दी है। फिर से आप लोग ध्यान दीजिए कि पेट के लिए सिलेबस पे अंतिम मुहर आने वाले इसी सप्ताह में लग जाएगी और उम्मीद है कि 20 जनवरी के आसपास ऑनलाइन आवेदन भी शुरू कर दिए जाएंगे। तो ये रही अपडेट। इस वीडियो में इतना ही। मिलेगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।